दोस्तों डिस्प्ले, IPS LCD और Macro Depth 2-2 Megapixel के जो की यूजलेस हैं ये दिये हैं इन्होंने अपने फोन के अंदर पैसा पर पात दोस्तों आज किस वीडियो में हम कंपैरेजन करेंगे OnePlus Note CE 3 Lite स्मार्टफोन को Redmi Note 12 5G स्मार्टफोन के साथ में और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्लेगी तो आपको बता दू कि OnePlus के अंदर हमें 6.7 इंचिस की Full HD Plus IPS LCD डिस्प्लेगी है जो की 120 Hz के रिफ्रेश रेट को स्पोट करती है और वहीं दूसरी तरह Redmi के अंदर हमें 6.67 इंचिस की Full HD Plus Super AMOLED दिस्प्लेगी है जो की 120 Hz के रिफ्रेश रेट को स्पोट करती है यानि कि दोस्तों डिस्प्लेगी आपर भई कंटेंड वोचिंग के साथ ना Redmi फोन की एकदम बढ़िया वाली है क्योंकि इस फोन में हमें Super AMOLED पैनल दिया गया भई आपको एकदम मैदार कंटेंड वोचि 13 के साथ में आता है जो कि Oxygen OS 13 पर बेस्ट है वहीं दूसरी तरह Redmi का फोन आउट ओड़ा वोक्स एंड़ोट 12 के साथ में आता है जो कि MIUI 13 पर बेस्ट है यानि कि ओपरेटिंग सिस्टम और UI दोनों ही मामलों में यहाँ पर OnePlus का फोन ही विनर है क्योंकि यह फोन हमें आउट प्लस के अंदर हमें Snapdragon 695 5G चिपसेट दिया गया जो कि 6 नानो मिटर टेकनोलजी पर बेस्ट है वहीं दूसरी तरह Redmi के अंदर हमें Snapdragon 490 5G चिपसेट दिया गया जो कि 6 नानो मिटर टेकनोलजी पर बेस्ट है और आपको बता दो दोस्तों डे-to-day परफोर्मेंस और में triple camera का setup दिया गया है और सबसे पहले हम बात करेंगे OnePlus की तो इस phone का main camera 108 megapixel का macro camera है 2 megapixel का और जो depth camera वो भी है 2 megapixel का वहीं दूसरी तरह Redmi phone का main camera 40 megapixel का ultrawide camera है 8 megapixel का और जो macro camera वो है 2 megapixel का दोस्तों यहाँ पर दोनों smart phones के जो main camera है वो तो काफी अच्छी photo और वीडियो आपकी क्लिक कर देगा लेकिन एर OnePlus phone के अंदर वही हमें दो का macro दो का depth सिरफ useless camera दिया इसका कोई फायदा नहीं है इसलिए दोस्तों अगर आपकी priority भाई अल्ट्रावाइट camera भी आना तब आप यहाँ पर definitely Redmi की तरफ ही जरूर से जाईए और अब बारी आती है front camera की तो OnePlus के front में 16 megapixel का selfie camera दिया गया है वहीं दूसरी तरफ Redmi के अंदर हमें 13 megapixel का selfie camera दिया गया है वहीं दूसरी तरफ Redmi के अंदर हमें 13 megapixel का selfie camera दिया गया है भाई selfie lovers के साब से यहाँ पर दोन स्मार्टफन बड़िया है और maximum video recording अप दोनों फोन के front और back camera से 1080pixel तक ही कर सकते हैं बैटरी डिपा स्पोर्ट करते हैं इसलिए दोस्तों अगर आपको बढ़िया फास्ट चार्जिंग के साफ से स्मार्टफोन लेना नहीं तब आप यहां पर डेफिनेटली वन प्लस की तरफ ही जरूर से जाईए नेटवर्क कनेक्ٹिवीटी के अगर हम बात करें तो दौनों फॉन्स यहां पर ट्रूली 5G कनेक्टिवीटी के साथ में आते हैं 3.5 mm जेखा हमें दौनों फॉन्स के अंदर दिया गया है वहीं दूसरी तरफ Redmi phone के 6 Plus 108 GB variant की pricing भी है 20,000 पे और अगर मैं यहाँ पर अपना point of view दूना भाई इन दोनों phones के लिए तो देखियार अगर आपको बढ़िया content watching के साफ से smartphone लेना है जिसमें के ultra wide camera भी दिया गया हो तब आप यहाँ पर definitely Redmi की तरफ ही जरूर से जाईए लेकिन दूसरी तरफ आगर आपको OnePlus की brand value के साफ से smartphone लेना है जिसमें की 67 watt की fast charging भी आपको दिया गया हो तब आप यहाँ पर definitely OnePlus की तरफ ही जरूर से जाईए तो बस दोस्तों यही थे मैरे कुछ honest opinions इन दोनों smartphones के लिए